नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दीपावली के दिन एक नई झाड़ू रख दे यहाँ पर, रातों रात चमक जाएगी किस्मत, बन जाओगे महाकरोड़पति। दोस्तों, आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि दीपावली की रात को आपको एक नई झाड़ू यहाँ पर रख देनी चाहिए। दोस्तों, निश्चित तौर पे आपकी किस्मत चमक जाएगी और साथ ही साथ आपको अपने घर के अंदर धन के मामले में खूब बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और बन जाओगे महाकरोड़पति। आप दिन में रखें या रात में, दीपावली के दिन आप जरूर करें ये उपाय झाड़ू का। दोस्तों, दीपावली पूजन के दिन झाड़ू का विशेष महत्व होता है और साथ ही साथ जो व्यक्ति झाड़ू के साथ किसी प्रकार का उपाय करता है उसके जीवन के अंदर, उसके घर परिवार के अंदर कई तरह के फायदे मिलते हैं। इसी वजह से आज हम आपको बताएंगे ये उपाय कि दीपावली के दिन आखिर आपको झाड़ू का क्या उपाय करना है और क्या महत्व रहता है इसका। झाड़ू को साक्षात माता लक्ष्मी जी का रूप माना गया है, प्रतीक माना गया है, जो कि आपके घर के अंदर से दरिद्रता रूपी कचरे को हटाता है और स्वच्छता को बरकरार रखता है, घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जाओं को भी बनाए रखता है। इसलिए दीपावली की रात को झाड़ू का पूजन किया जाता है, झाड़ू को भी दीपावली के अंदर शामिल किया जाता है। इसलिए आप क्या करें, घर के वस्तु दोष को सही करने के लिए, घर के अंदर धन का आगमन करवाने के लिए, घर के अंदर देवी देवताओं को प्रवेश करवाने के लिए आपको एक नई झाड़ू दीपावली के दिन लाकर आपको दीपावली के रात या फिर दिन में आप कहाँ पर रख देना है, पूजा स्थान पर आपको रख देना है। निश्चित तौर पे आपका जीवन खुशियों से और धन से भर जाएगा और बन जाओगे करोड़पति। साथ ही साथ माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर परिवार के ऊपर बनी रहती है। तो आइए जानते हैं झाड़ू का ये उपाय आखिर आपको क्या करना है। दोस्तों, सबसे पहले आप क्या करें, जैसे कि आप दीपावली के दिन पूजा करते हैं और दीपावली की सामग्री लाते हैं, उसी प्रकार आपको एक नई झाड़ू खरीद कर लेकर आ जाना है। अब आप क्या करेंगे, उस नई झाड़ू को लेकर आए, फिर आप दीपावली के दिन उससे आपको अपने घर के अंदर काम लेना है, यानी कि काम करना है, यानी कि झाड़ू लगा देना है पूरे घर में। फिर गंगा जल से छिड़काव करके उससे आपको झाड़ू को यानी कि एक बार फिर दोबारा नहीं निकालना है, ना ही किसी को दिखाना है, किसी की नज़रें ना पड़े, इस बात का भी ध्यान रखना है आपको। अब क्या करें कि झाड़ू को लेकर आएं और उसे झाड़ू को अपने लक्ष्मी पूजन में इसे शामिल कर लें। उसके बाद कुमकुम आदि से सहायता से जब आप थोड़ा सा लगा दें उसको झाड़ू के ऊपर कुमकुम। अब आप दीपावली के दिन पूजा कर रहे होते हैं तो आपको इस झाड़ू के ऊपर तिलक लगाना है कुमकुम का, और उसी समय आपको एक लाल धागा भी लेकर आपको झाड़ू के ऊपर बांध देना चाहिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, आपकी जो भी मनोवांछित मनोकामनाएं हैं आपको वहीं पर तुरंत बोल देना चाहिए। उसके साथ बोलना कि हे माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करनी चाहिए कि इस झाड़ू के माध्यम से जैसे आप हमारे घर में प्रवेश कर रहे हैं, साथ ही जो दरिद्रता रूपी हैं हमारे घर में अंदर जो वास्तु दोष है वो दूर हो जाए, गरीबी दूर हो जाए, धन का आगमन हो जाए। फिर माँ लक्ष्मी जी के ओम श्री महालक्ष्मी नमो नमः इस मंत्र का आपको 21 बार इस मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, इस प्रकार से इस मंत्र का जाप करके उसके बाद आप क्या करें, उस झाड़ू को दीपावली की रात को आपको वहीं पर रख देना है जहां पर आपने पूजा की है। उस रात पे वहीं पर रख दे झाड़ू को। इसके बाद इस झाड़ू को यानी कि अंदर सकारात्मक प्रवेश कर जाते हैं, यानी कि सकारात्मक ऊर्जाएं इस झाड़ू में प्रवेश करती हैं जब ये पूजा स्थान पर रखा रखा रहता है माँ के सामने। माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद इस झाड़ू पे बन जाता है। ऐसा करने के बाद जो पुराना झाड़ू जैसे आपने घर में रखे हुए हैं उसे घर से बाहर आप दीपावली के रात को आप बाहर कर दें, अपने द्वार पर रख दें, इससे नकारात्मक ऊर्जाएं बाहर हो जाती है। दीपावली के दिन या दीपावली की रात को नई झाड़ू जब आप पूजा स्थान पर रखेंगे तो आपको पूजा स्थान पे यानी कि विधान से पूजा पाठ करने के बाद एक नई झाड़ू तो रहती ही है, इसको आप क्या करेंगे, साथ साथ ही साथ इसको आप उत्तर और पश्चिम के कोने पे रख दें। ध्यान रखिए, उत्तर और पश्चिम के कोने पे रख दें। फिर देखेंगे कैसे रातों रात चमक उठती है आपकी किस्मत और बन जाओगे महाकरोड़पति। दोस्तों, दीपावली के दिन जब नई झाड़ू को लेकर आएंगे और उसमें तिलक लगाएंगे, पूजा करेंगे, माँ लक्ष्मी जी के सामने पूजा पाठ करने के बाद माँ लक्ष्मी के सामने वहीं पर आपको इसको रख देना है एक नई झाड़ू को। बाद में जब दीपावली के दिन यानी कि पूरी रात रखने दें तो इसमें पूरी रात माँ की कृपा बरसेगी और फिर अगले दिन इसे आप उठाकर आप पश्चिम और उत्तर के कोने पे रख दें, फिर आप इसे इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये एक नई झाड़ू का अगर आप यहाँ पूजा स्थान पर रख देते हैं लाकर नई झाड़ू, तो उस दिन से ही आपको करोड़पति बनने के अवसर मिलेंगे और जीवन में धन धान से माला माल हो जाओगे और बन जाओगे महाकरोड़पति। तो दोस्तों, इसलिए एक छोटा सा उपाय झाड़ू का जरूर करिएगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय महालक्ष्मी।